उतर परदेश के हमीरपूर जिले में नावालिक किशोरी को उसके घर से अगवा कर दबंग ने तमंचे के दम पर बलातकार करने का संसनी खेज मामला सामने आने से संसनी फैल गई है पुलिस ने रिपोर्ट दर्चकर पिडिता को मेडिकल के लिए जिला अस्पताल भेज कर आरोपी को गिरफतार कर लिया है हमीरपूर जीला अस्पताल में पूलिस अभी रक्षा में मैडिकल के लिए लाई गई यही वो नावाली का पिडित है जिसको घर से अगवा कर तमंचे के दम पर हवसका शिकार बनाया गया है जीले में ललपूरा थाने के एक गाउं की नावालिक किशोरी को उसी के गाउं के दबंग नागेंदर और बबलू ने रात में उसी के घर से अगवा करके अपने घर ले गया और तमंचे के दम पर उसका बलातकार किया दमंग के कबजे से छूटने के बाद पिडित किशोरी अपने घर पहुची और अपने साथ हुई दरिंद्य की पूरी बात बताई तो परिजन उसको लेकर पूलिस थाने पहुचे और दमंग बलतकारियों के खिलाफ रिपोर्ट दर्च करवाई पूलिस ने पिडिता को मेडिकल के लिए जिला अस्पताल भेज कर आरोपी दमंग नगेंदर उर्फ बब्बु को गिरफतार कर लिया है हमेरपूर जिले में नारी अपराधों की बाड़ा गई है यहां दबंग रोज किसी ना किसी नारी को अपनी हवस का शिकार बना रही है आज एक ही दिन में एक 62 साल की बुजर्ग और एक नाबालिक को हवस का शिकार बनाकर पुलिस को खुली चुनोती दी है हमेरपूर से सवधाता अमित मिश्रा की रिपोर्ट फिर चलाना पाई वस्त कुंडी लगाई और तुरंत मुझे ले गया अपने घर पर क्या किया है फिर मेरे सब्बलतकार की यह थाना ललपुरा में कल रात यह सूचना मिली थी कि एक लगबग साड़े सत्रा साल की लड़की है और उसी गाउं का रहने वाला उसका एक लड़की के परिवार दौरा जो तहरीर दी गई थी उसके अधार पे मुकदमा दर्च कर लिया गया है और वो जो लड़का है उसे गिरफतार भी कर लिया गया है अन्यविदी कारवाई करते हुए उसे ने आई कभे रक्षा में भेजा जा रहा है जे बीडी बैंक्वेट्स लाए है इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाण